तो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण काल का स्थल देखेंगे। जैसे पाषाण काल से शुरुआत कर रहे हैं तो सबसे पहला उसका काल क्या आता है, पूरा पाषाण काल, उसके मध्य पाषाण काल, उसके बाद नव पाषाण काल। तो पूरा पाषाण काल के आज पांच स्थल हम लोग देखेंगे और अभी ही याद कर लेंगे उन स्थलों को। तो सबसे पहला जो स्थल है देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको, सबसे पहला ये वाला स्थल है। तो ये पहले आप ध्यान से देखेंगे और समझिए, पहले इसको ध्यान देखने और समझने की जरूरत है। ये आपका कौन सा डब्बा में है, चार नंबर का डब्बा में है। ये चारों है जो चार नंबर के डब्बा में है, ध्यान रखिएगा। ये चारों जो है देखिए, चार यहाँ पर पांच गो कुल स्थल है, तो एक स्थल यहाँ पर है और चार गो स्थल यहाँ पर है। अभी देखिए पूरा पाषाण काल के कई स्थल है, अठारह उन्नीस बीस गो स्थल है, लेकिन पहले ये चार पाँच गो स्थल शुरू से पहले देखेंगे शुरू में। तो जो चार गो स्थल है वो एक ही डब्बा में है। अब देखिए पहला वाला स्थल का क्या नाम है, पहला वाला स्थल का नाम है सोहन घाटी। क्या नाम है इसका, सोहन घाटी, ध्यान रखिएगा। तो पहला वाला स्थल क्या लिखेंगे, लिखेंगे सोहन घाटी, सोहन घाटी लिखेंगे। अब सबसे पहले जरूरत होता है कि इसका लोकेशन देखना पड़ता है कि कहाँ पर है ये। अब देखिए ध्यान से समझिए, ये तो दिखाई दे रहा है भारत के बाहर दिखाई दे रहा है, ये भारत में तो होगा नहीं। तो ये कहाँ है, पंजाब प्रांत पाकिस्तान में है। तो यहाँ पर यहाँ पर अब लिखने की शुरुआत कैसे करेंगे, देखिए लिखने का भी तरीका मालूम होना चाहिए, नहीं तो उससे भी नंबर कट जाता है। आपको याद है फिर भी लिखने का तरीका नहीं मालूम है तो नंबर कट जाएगा। तो लिखना है कि यह वर्तमान में, यह वर्तमान में, यह एक लिख कर हम बता देते हैं, वह यह वर्तमान में, वर्तमान में पंजाब प्रांत, पंजाब, पंजाब प्रांत, पंजाब प्रांत, प्रांत के पंजाब प्रांत पाकिस्तान में स्थित है। कहाँ पर है, पाकिस्तान, या ऐसे करके पाकिस्तान में स्थित है, में स्थित है। लिख देते हैं पंजाब प्रांत पाकिस्तान में है। और यह निम्न पूरा पाषाणिक स्थल है। यह कैसा है, ये निम्न पूरा पाषाणिक स्थल है। पाषाण पूरा पाषाण काल में भी तीन भागों में पूरा पाषाण काल को बांटा गया है। तो ये निम्न पूरा पाषाणिक स्थल है, ध्यान रखना है। यहाँ पर लिखना है कि यह निम्न पूरा पाषाणिक स्थल है। उसके बाद क्या लिखना है कि यहाँ पर पूरा पाषाणकालीन औजार मिले हैं। यहाँ पर क्या मिले हैं, तीसरा लाइन में ऐसे लाइन डैश डैश कर करके लिखना है। यह पूरा पाषाण, यहाँ से पूरा पाषाणिक काल के औजार मिले हुए हैं। उसके बाद यह चौपर संस्कृत होने, चौपर सांस्कृतिक होने का प्रमाण दिखाता है, यानी कि चौपर, चौपर और चॉपिंग लिख देना है, चॉपिंग जो मुख्य बात है वही लिखेंगे। संस्कृति, संस्कृति होने का प्रमाण दिखाता है, क्योंकि यहाँ से चौपर और चौ, चौपर और चॉपिंग संस्कृति होने के साक्ष्य मिले हुए हैं। ये सोहन घाटी है, ध्यान रखना। ये पहला वाला क्या है, सोहन घाटी। इसको कई बार रिवीजन कीजिएगा तो आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ये हमारा अब दूसरा नंबर क्या है, ये देखिए दूसरा नंबर यहाँ पर है, ध्यान रखिएगा। ये ऐसे घूम रहा है, यहाँ पर है। इसका नाम है सांघाओ केव, सांघाओ केव। देखिए यहाँ पर नाम लिखते हैं तब आपको अच्छा समझ में आएगा। दूसरा है संघाओ, संघाओ पर लिख देना है। उसके बाद केव, संघाओ केव। ये कहाँ पर स्थित है, तो ये भी आपको पता है भारत से बाहर ये दिखाई दे रहा है, तो भारत में स्थित तो होगा नहीं। आपको ऐसे दे देगा एक दो तीन करके, उसके बाद बताएगा, बताना पड़ेगा कि ये कौन सा स्थल है, कहाँ से है।
तो ये, ये, ये स्थित है, ये भी पाकिस्तान में स्थित है, लेकिन ये कहाँ पर स्थित है? उत्तर पश्चिमी, उत्तर और पश्चिमी, यानी कि देखिए उत्तर में भी है, देखिए उत्तर दिखाई दे रहा है ना, ऊपर में, ऊपर को आपको पता है ना मैप में क्या मानते हैं, ऊपर जो होता है उत्तर मानते हैं, और इधर बायां साइड वाला पश्चिम मानते हैं। तो उत्तर पश्चिमी में स्थित है, उत्तर पश्चिम, यहाँ पर क्या लिखना है, यह यह वर्तमान में, यह वर्तमान में उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम प्रांत में, उत्तर पश्चिम प्रांत में, प्रांत में पोटवार पठार के निकट स्थित है। पोटवार पठार, पठार के निकट, निकट स्थित है। यहाँ पर लिख सकते हैं पश्चिमी प्रांत, यहाँ पर पाकिस्तान कोस्ट में करके लिख सकते हैं, पाकिस्तान, पाकिस्तान में, जो कि वर्तमान में कहाँ स्थित है, पाकिस्तान में स्थित है, पठार के निकट पाकिस्तान में स्थित है। यह उच्च, यह उच्च पूरा पाषाणिक काल स्थल है। यह उच्च पूरा पाषाणिक, ये वाला तो निम्न था ना, ये निम्न पूरा पाषाणिक स्थल था, लेकिन ये उच्च वाला है, ये उच्च पूरा पाषाणिक स्थल है। यहाँ से, यहाँ से पाषाण काल के साक्ष्य मिले हुए हैं, या पूरा पाषाण काल के भी लिख सकते हैं साक्ष्य मिले हुए हैं। और यहाँ से, यहाँ के शैल चित्र अर्थात चट्टानों पर यहाँ के प्रमाण मिले हुए हैं। यहाँ, यहाँ किस पर मिले हुए हैं? शैल चित्र यानी कि चट्टानों पर प्रमाण मिले हुए हैं, ध्यान रखिए। अगला बढ़ते हैं, तीन नंबर हम लोगों का क्या है, देखिए तीन नंबर ये कहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, भारत में है कि पाकिस्तान में है? ये कहाँ पर दिखाई दे रहा है? ये भारत में दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान में? ये भारत में है। अब भारत में इसका नाम है समथन। क्या नाम है इसका? समथन, ध्यान रखिएगा, समथन। इसका क्या नाम है? समथन, जो कि अभी वर्तमान में जम्मू कश्मीर राज्य के श्रीनगर में स्थित है, जो कि जम्मू राज्य के, जो कि लिखना है वर्तमान में, वर्तमान में जम्मू कश्मीर राज्य के, जम्मू कश्मीर राज्य के, कश्मीर राज्य के श्रीनगर में स्थित है, मतलब या श्रीनगर के पास में अवस्थित है, श्रीनगर के पास में ही अवस्थित है, श्रीनगर, श्रीनगर के पास में अवस्थित है। यह पूरा पाषाण काल के उपकरण प्राप्त हुए। यहाँ से क्या, देखिए कभी भी आपको पता चल गया ना कि कौन सा स्थल है, कि ये पूरा पाषाणिक स्थल है कौन सा, तो वहां पर ये लिख जरूर देना है ना कि उसके औजार या उसके सामान वहां से मिले हैं, उत्खनन के दौरान ये सामान मिले हैं, क्योंकि जब वो स्थल है तो वहां से सामान तो जरूर मिले होंगे, तो ये आप ये जरूर लिख देना है। यहाँ पर एक और लाइन बढ़ जाएगा कि वहां से पूरा पाषाण काल के जो उत्खनन से वहां के सामग्री मिली हुई है, पूरा पाषाण काल के सामग्री मिली हुई है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण चीज मिला हुआ है, इस स्थल से गेरुआ वर्णी मृदभांड के टुकड़े मिले हुए हैं। गेरुआ वर्णी, वर्णी मृदभांड के, मृदभांड, मृदभांड, मृदभांड के, गेरुआ वर्णी मृदभांड जो होता है उसके, उसका जो टुकड़ा मिला हुआ है, वो पूरा मृदभांड नहीं मिला हुआ है, वो टुकड़ा मिला हुआ है। और इसके आगे अगर बात करें हम यहाँ का, यहाँ का थोड़ा सा और अभी इतिहास बाकी है। यहाँ का ये मौर्य काल में भी थोड़ा बहुत मौर्य काल के भी साक्ष्य मिलते हैं और मौर्योत्तर काल के भी साक्ष्य मिलते हैं। ये भी आप लिखना है तो लिख सकते हैं, थोड़ा बड़ा हो जाएगा, नंबर फुल मिल जाएगा। आगे हम लोग चौथा बढ़ते हैं, पहलगाम है, ध्यान रखिएगा पहलगाम। अब चौथा कहाँ पर है, देखिए तीसरा ये तो हो गया तीसरा, ये तो तीसरा हो गया। और चौथा देखिए ये वाला है, ये भी ये भी वहीं पर है, जम्मू कश्मीर में स्थित है, ध्यान रखिएगा। ये भी पहलगाम जम्मू कश्मीर है, लेकिन ये अनंतनाग जिले में है। यहाँ पर क्या लिखना है, ये जम्मू कश्मीर के अनंतनाग, अनंत अनंतनाग अनंतनाग जिले में स्थित है। कहाँ पर है? अनंतनाग जिले में स्थित, जम्मू कश्मीर में स्थित है। और इसके बाद क्या लिखना है आपको पता ही है, ये पूरा पाषाणिक स्थल है, ये पूरा पाषाणिक स्थल है। यहाँ से पूरा पाषाण काल के साक्ष्य मिले हुए हैं, ये जरूर, ये सब जरूर लिख देना है। और उसके बाद यहाँ पर पूरा पाषाण काल के अन्य साक्ष्य भी मिले हुए, ज्यादा कुछ साक्ष्य मिला नहीं। अब क्या कहिएगा, अब इधर उधर तो घुमाना है ना, मान लीजिए ज्यादा साक्ष्य नहीं मिला होता तो क्या किया जाता है, थोड़ा सा घुमा दिया जाता है। ऐसा बात नहीं कि नंबर कट जाएगा, नंबर कटेगा उटेगा नहीं, अब तो उसी के बारे में लिख रहे नंबर क्या कटेगा, ये बढ़िया लिख देना। सिर्फ जिला से मतलब होता है, जिला पहचान में आपको आ गया ना। पांचवा दिदवाना, दिदवाना, दिदवाना। अब दिदवाना कौन है? पांचवा नंबर। ये दिदवाना कहाँ है? भारत में की है कि कहीं और है? ये पहचान में आ जाएगा आप लोग का राज्य कौन सा है। देखिए ये राजस्थान वाला क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, ये राजस्थान वाला क्षेत्र में आ जाता है। ये वर्तमान में राजस्थान के नागौरा जिला में स्थित है, राजस्थान के नागौरा, नागौरा पूरा आपको लिखना है, जितना आप बोल रहे हैं वो सब लिखना है। नागौरा जिला में हम तो पूरा नहीं लिख रहे हैं, समय कम है, पूरा नहीं लिख रहे हैं। नागौरा जिला में स्थित है, राजस्थान के नागौरा जिला में स्थित है। चार लाख वर्ष पुराना यहाँ से हस्त कुठुर मिला हुआ है, चार लाख वर्ष, लाख वर्ष पुराना हस्त कुठुर मिला हुआ है। हस्त कुठुर या कुठार भी कह सकते हैं, हस्त कुठुर या कुठार कहते हैं इसको, कुठार मिला हुआ है। ये सब यहाँ पर इतना मिला हुआ है और ज़्यादा कुछ यहाँ से मिला नहीं है। यहाँ पर लिख दीजिएगा यहाँ पूरा पाषाणिक स्थल है और यहाँ पर पूरा पाषाण काल के साक्ष्य मिला हुआ है। बस ये पांच को हमें लगता है कि याद हो गया होगा। पहला क्या है? पहला सोहन घाटी है जो कि पाकिस्तान में स्थित है, पंजाब पाकिस्तान में स्थित है। दूसरा क्या है? दूसरा संघाओ केव है जो कि ये भी पाकिस्तान में स्थित है और ये कहाँ पर है? उत्तर पश्चिमी प्रांत में स्थित है। पोटवा, पोटवार जो है पठार उसके निकट में स्थित है, पोटवार पठार के निकट में स्थित है। तीसरा की बात करें हम तो समथन है। तीसरा क्या है हमारा? समथन है। समथन कहाँ पर स्थित है? ये जम्मू कश्मीर में स्थित है और वर्तमान में कहाँ पर? ये श्रीनगर के पास ही अवस्थित है समथन। और ये चौथा है पहलगाम, ये भी जम्मू कश्मीर में स्थित है, ये अनंतनाग जिला में स्थित है। और उसके बाद दिदवाना है, ये राजस्थान में स्थित है, नागौरा जिला में स्थित है। तो हमें लगता है समझ में आ गया होगा। आप इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। हमें लगता है समझ में आ गया होगा।